Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम फ्रेम कनेक्शन एक और पार्ट करने वाले हैं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि beam connected to a column कैसे हमारा डिजाइन होता है। तो इससे पहले मैं एक लेक्चर करवा चुका हूँ, उसमें आपको अच्छे से बता चुका हूँ फ्रेम कनेक्शन क्या होता है, कैसे हमारा डिजाइन होता है, सारी डिजाइन स्पेसिफिकेशन, और उसमें मैंने आपको करवाया था beam connected to a beam. तो ये वाला lecture beam connected to a column पे और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है लेक्चर भी। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो फ्रेम्ड कनेक्शन, तो शुरू करने से पहले मैं बस एक ही चीज बोलूंगा, अगर आप सीधा इस लेक्चर पर आए तो पहले वो वाला लेक्चर जरूर लगा ले, इससे प्रीवियस वाला लिंक का डिस्क्रिप्शन मिल जाए, क्योंकि वो जो चीजें मैं वहां पे करवा चुका हूँ वो यहाँ पे मैं रिपीट नहीं करूंगा। जो चीजें बस यहाँ पे नहीं होंगी सिर्फ आपको वही बताऊंगा, तो इसलिए आप पहले वो लेक्चर लगाना फिर इस पर आना। तो देखो फ्रेम्ड कनेक्शन में हमने सब कर लिया। देखो वैसे इसको क्या बोलते हैं, Bolted Beam Framed Connections. ये दो तरह के होते थे, एक beam connected to a beam, एक beam connected to a column. अब मैंने करवाया था beam connected to beam, लेकिन अब ये वाला भी तो पार्ट रह गया। अब इस पर अगर मैं क्वेश्चन ना करवाऊं तो शायद आपको बिल्कुल ना समझ आए, और अगर आपको एग्जाम में आए तो, तो beam की तरह थोड़ा सा डिजाइन तो देखो सेम होएगा, डिजाइन स्पेसिफिकेशन भी सारी सेम रहेंगी, प्रोसीजर वगैरह, लेकिन थोड़ा सा इसमें चेंजेस हो जाते हैं। वो क्या होता है वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं तो वैसे कैसे दिखते हैं, तो देखो कुछ इस तरह दिखेंगे। आपको मैंने बता दिया था कि ये आपका Column हो जाएगा, आपका Beam हो जाएगा, ठीक है। आपका अगर यहाँ से अगर आप क्रॉस सेक्शन देखोगे, यहाँ से साइड से अगर आप यहाँ से देखोगे फ्रंट की तरफ से, तो अब यहाँ पे इस तरह देख सकते हैं कि Column के फ्लैंक पर ऐसे आपका ये Beam ऐसे लगा हुआ है विद क्लीट एंगल्स, ठीक है। ये सारी चीजें क्या होती है हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं, बार बार हम डिस्कस नहीं करें। अब देखो इसमें चीज क्या है, इसमें उससे से अलग क्या करते हैं, तो इसमें ये चीज है कि देखो मैंने यहाँ पे बताया था प्राइमरी और मेन Beam हम उसको कहते हैं जिस पर लोड लग रहा है, for which load is given in problem, जिस पर लोड लग रहा है। लेकिन जब आपका Column आया था ना, आपको मैटर नहीं करता कि Column पर आपका लोड लग रहा है नहीं लग रहा। अगर आपको बोला हुआ कि जो आपके साथ Column के साथ अगर आपको गर्डर अटैच है तो उस पर कह रहे कि इतना स्पैन पर आपका लोड लग रहा है, फिर भी आपका जो प्राइमरी चीज रहेगी ना वो आपका ये Column रहेगा, और जो सेकेंडरी रहेगा वो आपका ये वाला Beam रहेगा। बस इसमें ये चीज है, आप ये मत समझ लेना कि जिस पर लोड लगा है तो अगर मैंने Column यहाँ पे दिया था, अगर Column पे लोड लगा तभी वो प्राइमरी होगा, ये चीज नहीं है। Column हमेशा यहाँ पे प्राइमरी रहेगा। Beam यहाँ पे जब आपको Column टू Beam आ जाए तो Beam यहाँ पे सेकेंडरी रहेगा, चाहे उस पर लोड लगे ना लगे। ये चीज मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में नहीं बताई थी क्योंकि उसमें वैसे लोड नहीं थी, तो beam connected to a beam था वो। अब हम beam connected to column करें तो इसलिए बता रहा हूं मैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। बाकी सारा प्रोसीजर आपका सेम रहेगा, सिर्फ आपको यही चीज यहाँ पे देखनी है कि आपका जब Column और Beam आ जाए, तो मैंने ये चीज लिखी है क्योंकि मुझे पता था कि शायद मैंने ये जो स्टेटमेंट लिखी है ना आपको थोड़ा कंफ्यूज करते, तो इसलिए मैं आपको यहाँ से दोबारा समझा रहा हूँ स्टेटमेंट के लिए कि अगर आपको लोड आपको Column पर भी लग रहा है तो, तो आपका तो वो तो होगा ही कि आपका वो प्राइमरी हो जाए। लेकिन अगर आपका लोड लग रहा है Beam पर और आपका कनेक्शन क्या है beam connected to a column, तो आपका Column हमेशा प्राइमरी रहेगा और वो जो Beam जिस पर लोड लगा है वो आपका सेकेंडरी हो जाएगा अपने आप ऑटोमेटिकली। वो हम उसको सेकेंडरी की तरह हम उसको ले लेंगे और उसको डिजाइन कर देंगे। बाकी सारा डिजाइन प्रोसीजर सेम रहेगा जो कि मैं आपको अपने प्रीवियस लेक्चर में करवा चुका हूँ। आप देख सकते हैं डिजाइन स्पेसिफिकेशन, सबसे पहले हमने डिजाइन ऑफ क्लीट एंगल, आज थोड़े अलग मेथड से करवाऊंगा मैं, तो जिसने मेरा प्रीवियस लेक्चर देखा उसको पता लग जाएगी ये हमने करा था, और आज मैं उसे थोड़ा अलग कराऊंगा। तो अब देखते हैं इसकी प्रॉब्लम।
तो देखो ये आ गई हमारी प्रॉब्लम। अब ये वाला क्वेश्चन है थोड़ा अलग है, प्रीवियस लेक्चर में जो हमने करा था उस क्वेश्चन में अलग है, उसमें सब कुछ गिवन था, इसमें थोड़ी सी चीजें आपको निकालनी पड़ेंगी। वो क्या चीजें है अभी हम देखेंगे। तो देखो सबसे पहले क्वेश्चन आता है, design a framed connection required to connect a beam I S L B 550 carrying UDL of 50 kilometre per metre. अब देखो इसमें बता दें कि यार Beam पर हो रहा है, तो फिर भी हम इसे सेकेंडरी लेंगे क्योंकि हमें पता है हम Column के साथ कर रहे हैं। Acting on its 8 metre span with a column I S W B 250। ठीक, ये हमारे, हमारे नेमिंग होती है Column Beam ये सारे स्टील सेक्शंस की। Use 4.6 property class bolts. The ultimate yield strength of plates are 410 MPa and 250 MPa respectively. देखो अब इसमें क्या है, आपको डाया बोल्ट भी नहीं दिया, ठीक है, इसमें आपको डाया बोल्ट नहीं दिया ना, तो वो चीज अब कैसे निकलेगी वो देखेंगे, बस वही एक चीज नहीं है यहाँ पे, बाकी सारा तो हम डिस्कस पहले कर चुके हैं। देखो इसमें सबसे पहले हम लिख देंगे डब्ल्यू आपको कितना लोड लग रहा है, 50 किलोमीटर पर मीटर गिवन, मेरे हमेशा से याद रही है, सबसे पहले मैं गिवन लिखता हूँ। एल आपका देखो 8 मीटर स्पैन, एफ यू आपका क्या है 410 एमपीए, ठीक है, yield strength sorry ultimate strength जो आपकी आएगी ना ऑफ प्लेट 410, एफ वाई आपकी यील्ड स्ट्रेंथ आ जाएगी 250 एमपीए। अब प्रॉपर्टी क्लास 4.6 दिया तो आपको पता है हमने Design of Bolted Connections में हमने अच्छे से पढ़ा कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं, तो वो लेक्चर जरूर देखना, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। अच्छे से हम प्लेलिस्ट बना रहे हैं, थोड़ा सा टाइम जरूर लग रहा है मेरी प्लेलिस्ट आने में कि एक एक वीडियो थोड़ी लेट हो रही है, एक एक हफ्ता लग रहा है क्योंकि मुझे भी थोड़ा आजकल बिजी चल रहा हूँ, नहीं तो आपको एक एक दिन के बाद भी आती रहेंगी। तो देखो प्रॉपर्टी क्लास आपकी 4.6 है, तो यहाँ पे एफ यू बी जो आपकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट हो जाएगा, एफ यू बी, बी का मतलब बोल्ट होता है तो 400 एमपीए और एफ वाई बी आपका 240 एमपीए, ये आपको पता है, पॉइंट सिक्स के साथ इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो 240 एमपीए। अब देखो अब आपको दो सेक्शन दिए, I S L B 550 और आपका I S W B 250। अब इसके सारे कंपोनेंट्स लिख लो जो जो आपको पता होना चाहिए। तो देखो I S L B 550 मैंने यहाँ पे लिखा, इसके नीचे मैंने यहाँ पे पहले से नोट लिख दिया कि सेकेंडरी Beam है। ये चीज आप एग्जाम में भी जरूर लिख लेना, पेंसिल से लिख लेना चाहे, अगर आपको आपके टीचर्स वगैरह ऐसे नहीं करवाते सेकेंडरी Beam कौन सा प्राइमरी कौन सा है तो नहीं करवाते, तो आप इसको पेंसिल से लिखना क्योंकि आपने मुझसे पढ़ा तो आपको ईजी रहेगा। और आपका I S W B 250 column, अब मैंने यहाँ पे देखो एरो से लिख दिया प्राइमरी, अब इसे हम प्राइमरी लेंगे। अब देखो I S L B two five fifty की हमारी, हमारी यहाँ पे डेप्थ कितनी होगी, विड्थ कितनी होगी, थिकनेस ऑफ फ्लैंज कितनी होगी, थिकनेस ऑफ विड्थ, ये थिकनेस ऑफ वेब होगी, सॉरी थिकनेस ऑफ वेब कितनी होगी, ये सारा आपको एस पी सिक्स में आपको स्टील टेबल में दे रखा है। लेकिन कुछ कुछ कंपोनेंट्स ना आपको किसमें दिख रहा है, I S 800 में भी दे रखे हैं, ठीक है। आज मैं आपको I S 800 थोड़ा देखना सिखाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि कैसे I S 8 भी हमारा I S code भी हम कैसे फॉलो करते हैं। तो देखो ये आगे हमारा I S code, ठीक है, ये हमारे लास्ट में आता है, थोड़ी सी दी है, देखो एनेक्सचर एच में आता है, प्लास्टिक प्रॉपर्टीज ऑफ Beam, ठीक है। बाकी आप आराम से इसमें देख सकते हैं, एस पी सिक्स में आपको अच्छे से दिखेगा बड़ा बड़ा, लेकिन इसमें थोड़ा छोटा सा टेबल है तो आपको दिख रहा होगा। देखो सबसे पहले हमारा क्या है I S L B 550, तो I S L B हमने 550 यहाँ पे ढूंढ लिया, ये आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, हाँ यहाँ पे आपको ये दिखा I S L B 550। तो यहाँ से जब आपको दिखा, देखो सबसे पहले आपका वेट आता है तो ये वेट आ गया, उसके बाद सेक्शनल एरिया आ गया, सेक्शनल एरिया 550 कितना 109.97, उसके बाद डेप्थ ऑफ सेक्शन आ गया डी, तो भी आपको बताया देखो 550 आपका कितना आया, 550 रहेगा क्योंकि हमें हमेशा डेप्थ के साथ हमारे यहाँ पे सेक्शन नेम होते हैं। तो I S L B 550 का 550, 190 इसकी विड्थ आ जाएगी, विड्थ ऑफ फ्लैंज आ जाएगी। अब थिकनेस ऑफ आपकी फ्लैंज 15 दी हुई है और थिकनेस ऑफ वेब आपकी 9.9 दी हुई है, वही चीजें मैं सारी यहाँ पे लिखी है। तो हाइट आपकी कितनी, सॉरी डेप्थ आपकी कितनी आ जाएगी 550, ठीक है, आपकी विड्थ कितनी आई 190, थिकनेस ऑफ फ्लैंज आपकी क्या है 15.0, थिकनेस ऑफ वेब आपकी 9.9 मीटर। अब जिसको नहीं पता कि वेब क्या होता है, फ्लैंज क्या होता है, वही मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। तो देखो कुछ ये चीजें होती है, देखो ये हमारी देखो विड्थ होगी, ये हमारी ऐसे डेप्थ होगी, ये क्रॉस सेक्शन है, एक आई क्रॉस सेक्शन आप इसको ले सकते हैं। तो आप ऊपर से ऐसे देख रहे हैं इस, और इसमें क्या देखो ये फ्लैंज हो गया, ये हमारे फ्लैंजेस होते हैं, ये हमारे फ्लैंज हो गया, ये वेब हो गया, ठीक है, ये थिकनेस ऑफ आपकी वेब हो जाएगी, और थिकनेस ऑफ फ्लैंज आप यहाँ से जॉइंट से लेते हैं क्योंकि लास्ट में हमारी टेपर्ड हो जाती है, तो आपकी थिकनेस ऑफ यहाँ पे फ्लैंज यहाँ पे आती है। और मैंने बताया था S P six steel table से हम सारी चीजें लेते हैं, ठीक है, और ये चीज ऐसी होगी तो ये सारी चीजें, और ऐसी बार I S W B two fifty भी होगा, तो एस टू फिफ्टी भी आप देख सकते हैं इसमें आराम से I S eight hundred आपके पास होना चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप एक बार गूगल से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा पीडीएफ। तो वैसे हमारे इसमें भी डेप्थ आ जाएगी टू फिफ्टी एम एम, आपकी यहाँ पे विड्थ आ गई two hundred M M, thickness of flange nine M M और आपकी थिकनेस ऑफ वेब आपकी सिक्स पॉइंट सेवन एम। अब देखो अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, मैंने कहा था कि यार कुछ कुछ चीजें ना इसमें नहीं आएंगी, क्या चीज है उसमें तो आपको पता था वेब टू वेब आपका कनेक्ट हो गया, वेब टू वेब आपका ऐसे कनेक्ट हो गया, लेकिन इसमें क्या होगा देखो, in this case framed connection will be between flange of a column and web of beam. जो मैंने आपको अगर इमेज दिखाई थी आप देख सकते हैं इसमें कि ये तो यहाँ पे हमारा फ्लैंज हो गया, ठीक है, यहाँ पे ये हमारा फ्लैंज हो गया और हमारा वेब ऑफ हमारा यहाँ पे क्या किसके साथ लगा, वेब ऑफ Beam लगा, तो वही मैंने लिखा है will be between flange of column and web of beam. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये चीज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और क्यों है ये आपको पता होना चाहिए यार कैसे डिजाइन होता है, ठीक है। अगर आपको ये नहीं पता कि कहाँ पे लगाने हैं, अगर आप इसको इस तरफ लगाए तो वैसे तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि उसकी आपकी देखो यहाँ पे क्या है डेप्थ यहाँ पे 250 है, यहाँ पे 550 है, तो ये तो लग ही नहीं सकता, ये तो बहुत कम है और ये बहुत ज्यादा, तो बाहर थोड़ी लगाओगे आप, ठीक है, तो ये तो चीज लग नहीं सकता। और आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रॉस सेक्शन, तो इस तरह कुछ ये लगेगा, ये चीज ऐसे होगी। अब देखो इसकी वजह से, इस, इस लाइन की वजह से आप इजीली आप डाया बोल्ट निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो आगे देखते हैं। तो देखो अब हमें निकालनी है टी मिनिमम, आपको टी मिनिमम पता होना चाहिए। हम अब हमारा आपको कनेक्शन किसके साथ था, थिकनेस सॉरी Column की आपकी फ्लैंज के साथ था, Column की फ्लैंज के साथ था, और आपका किसके साथ था कनेक्शन, आपकी Beam का वेब के साथ था, ठीक है। अब इन दोनों की थिकनेस में आपने देखना है कि मिनिमम कौन सी है, ठीक है। अब आपको देखो यहाँ पे आपको पता है Column की, ये देखो Column की थिकनेस ऑफ फ्लैंज आपकी नाइन एम दी हुई है और आपकी यहाँ पे वेब की क्या दी हुई है, सेकेंडरी फ्लैंज की मत देख लेना क्योंकि कनेक्शन हमारा फ्लैंज विद वेब है, तो यहाँ पे वेब आपका 9.9 आया, तो इनमें से कम कौन सी होगी, 9 मीटर। तो थिकनेस आपकी मिनिमम कितनी आ गई, 9 मीटर। और आपको पता है, ये भी मैंने आपको Design of Bolted Connections आपको करवाया था कि आपको दिया हुआ है, मैंने पार्ट 2 में आपको बताया था मैंने उसमें कि डाया बोल्ट आपका क्या थंब रूल दिया हुआ, कैसे निकलना है, six point zero one under root T. आप सिक्स अंडर रूट टी भी ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, इजी रहेगा वो भी आपका six point zero one under root T. तो हमें six point zero one under root T. अब टी मैंने इसलिए निकाला था, ये टी मिनिमम इसलिए निकाला था कि नाइन एम एम जो हम यहाँ पे पुट करेंगे ताकि हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा डाया बोल्ट। नहीं तो ये वाला स्टेप अगर आप प्रीवियस लेक्चर में देखो हमें करने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी, क्योंकि हमें यहाँ पे आपको डाया बोल्ट आपको दिया हुआ था। तो यहाँ पे डाया बोल्ट आ गया एटीन एम एम। अब डाया बोल्ट होल आपका देखो D naught eighteen plus two, यहाँ पे आपकी क्लियरेंस होती है, जहां से आपका डाया बोल्ट होल आ जाएगा ट्वेंटी एम एम। अब ये चीजें मैं आप, आप, आपको दिखाई देता हूँ यार कहाँ से उठाता हूँ मैं सारी चीजें। तो देखो आप देख सकते हैं ये भी मैंने I S code 800 2017 से लिया है। तो आप देख सकते हैं कि टेबल 19 आएगा पेज नंबर 73 पर। आप देख सकते हैं कि क्लियरेंस फॉर फास्टनर होल, तो नॉमिनल साइज ऑफ फास्टनर हमारा यहाँ पे कितना दिया हुआ है देखो 16 से 22 के बीच में आपका क्या आता है देखो स्टैंडर्ड क्लियरेंस आपकी 2 मीटर्स आप ऐड करोगे, ठीक है। देखो 12 से 14 में एक, 16 से 22 में 2 और 24 से ज्यादा 2, ठीक है, और 24 से ज्यादा सॉरी 24 से ज्यादा 3 और 24 पे आप 2 दोगे। तो देखो 16 से 22 में आपको 2 देना है, तो वही मैंने यहाँ पे दिया है। देखो आपका देखो 18 आया तो 16 से 22 के बीच में आएगा, और यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया 18 प्लस 2। तो मैंने सारा कुछ आपको बता दिया। आज मैं सारा कुछ आपको I S code से, जो जो मैंने शीट्स पे लिखा वैसे तो मैं सारा I S code से लिया है। चलो मैंने कहा यार एक बार आपको दिखा देता हूँ तो आपको भी पता होगा कि कैसे I S code use करना है। तो यहाँ पे डी नॉट आपका ट्वेंटी एम एम आ जाएगा। और आपको पता है कि मैक्सिमम सपोर्ट रिएक्शन निकालना है, जिसने मेरा प्रीवियस लेक्चर लगाया है उसको सब पता है कि हमें क्यों चीजें निकालने हैं, हमें नंबर ऑफ बोल्ट्स निकालने में हमें हेल्प करती है। तो मैक्सिमम सपोर्ट रिएक्शन देखो एफ यू मैंने पहले से लिख दिया, एफ यू मतलब हमारा यहाँ पे फैक्टर ऑफ सेफ्टी 1.5 मल्टीप्लाई होगा तो 1.5 point five into W L by two, तो 1.5 इंटू फिफ्टी हमें दिया हुआ है, डब्ल्यू एल हमें 8 था डिवाइड बाई 2, और यहाँ पे आपका एफ यू 300 किलोन्यूटन आ गया, ठीक है बस। अब देखो इसके बाद जो हमने प्रीवियस लेक्चर में सारा प्रोसीजर कराया था ना, सब सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं जल्दी जल्दी से आपको सारा करवा देता हूँ। बस जो चीजें थी ना वो बस यही बताना था कि Column आपका प्राइमरी रहेगा, Beam आपका सेकेंडरी हो, चाहे उस पर लोड लगे ना लगे आपको सेकेंडरी हो जाएगा, और कैसे आपका ये आपका डाया बोल्ट निकलता है अगर आपको क्वेश्चन में ना दिया हुआ। तो हम अच्छे से फटाफट हमारा प्रोसीजर सारा कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले step one, design of connection of cleat angle with secondary beam, ठीक है, design of connection of cleat angle with secondary beam. अब यहाँ पे सेकेंडरी Beam आ जाएगा, सेकेंडरी Beam के साथ आपको पता है शेयर कैपेसिटी हमेशा हमारे डबल शेयर में निकलती है। और क्यों निकलती है अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आप इसमें देख सकते हैं कि जब ये सेकेंडरी Beam है ना तो इसमें आपका देखो एक ही बोल्ट लगेगा और यहाँ पे एक तरफ ये क्लीट एंगल है, एक तरफ ये है। तो इसमें यहाँ पे ऐसे दिखाता हूँ, तो यहाँ पे मैंने पहले से भी करवा रखा है कि यहाँ पे एक है, एक यहाँ पे है, तो यहाँ पे एक शेयर प्लेन ये बन जाएगा, एक शेयर प्लेन ये बन जाएगा, तो डबल शेयर हो गया ना, तो डबल शेयर में होता है। तो यहाँ पे आपका ये देखो shear capacity of bolt in double shear आ जाएगा। तो ये वाला फॉर्मूला भी देखो I S eight hundred से मैंने सारा उठाया और ये नहीं कि मैंने कहीं से भी ले लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेन पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री पे shear capacity of a bolt, तो वो ये कि वी डी एस बी यहाँ पे V N S B divide by gamma M B, V N S B आपका ये आ जाएगा पूरा, F U by root three N N A N B plus N S A S B, ये सारी चीजें आ जाएंगी। गामा एम बी आपको पता है क्या one point two five factor of safety यहाँ पे। तो यहाँ से आप देखो पता है आपको मैंने बताया था कि जब भी हम यहाँ पे अब करते हैं तो डबल शेयर हो या फिर सिंगल शेयर हो तो हमारे थ्रेड्स पे कुछ नहीं आता, शैंक पर आएगी, थ्रेड्स हमारे सारे बाहर निकल जाते हैं। तो यहाँ पे ये चीज हमारी जीरो हो जाती है। तो अब यहाँ पे एन एस क्या आएगा, 2 आएगा, number of shear planes on shank, तो देखो two into A S B हमारा pi by four into D square, तो डी हमारा 18 है। तो यहाँ पे four hundred F U B four hundred आया था divide by root three one point two five. यहाँ पे आपका V D S B shear capacity of bolt in double shear आ गया 94 किलोमीटर। अब आता है देखो bearing capacity of a bolt, तो बियरिंग कैपेसिटी भी देखो I S codes में दिया हुआ है। फिर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो तो आप इसमें यहाँ पे देख सकते हैं कि bearing capacity of the bolt आपकी देखो यहाँ पे वही formula V D P B आपको दिया हुआ है V N P B divide by gamma M B जहाँ पे आपका 2.5 K B D T F U होता है वी एन पी बी और यहाँ पे के बी स्मॉलर ऑफ़ ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें मैं खुद से नहीं करा था, ना ही कोई बुक से उठा रहा, सारा मैं कोर्स से उठाता हूँ। तो यहाँ पे वी डी पी वही चीज़ें लिखी हुई है। तो अब देखो केबी निकालना अब केबी के लिए आपको पता है एच डिस्टेंस और आपको क्या चाहिए पिच चाहिए। तो एच डिस्टेंस आपको पिच चाहिए। देखो मैंने अडॉप्ट सीधा लिख दिया, लेकिन आपको पता है इसके भी कुछ रूल्स होते हैं। तो मैं बार बार वही सही चीज़ें रिपीट करता जाऊँगा ना तो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो। मुझे कि सिर्फ़ मैंने आपको समझाना था कि Column और Beam में क्या फ़र्क होता है। और देखो ये मैंने अडॉप्ट सीधा लिख दिया, लेकिन आप ज़रूर देखना, ये मैंने आपको पार्ट टू में करवाया है, जिसे मैंने आपको बताया design of bolted connection part two में, जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे हमारी मैक्सिमम मिनिमम मैक्सिमम मिनिमम आपको एच डिस्टेंस और पिच आप निकालते हो। तो मैंने वहाँ से पूरा कैलकुलेट करके अडॉप्ट कर दी मैंने यहाँ पे एच डिस्टेंस हमारी forty M E equal forty M और पिच हमारी सिक्सटी एम ठीक है, अब देखते हैं आगे क्या होगा। तो देखो केबी इज़ मिनिमम अब मैंने आपको सारे फॉर्मूला यहाँ पे दिखा दिया तो E by three D naught P by three D naught minus zero point two five F U by F U one point zero तो यहाँ से अगर आप सारे वैल्यूज़ पुट करोगे ई की फोर्टी करोगे पिच की सिक्सटी एफ़ यू बी की फोर हंड्रेड एफ़ यू की फोर वन ज़ीरो बाकी वन है, बाकी बाकी माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव तो यहाँ से अगर आप सॉल्व करो तो सबसे मिनिमम आपको लेनी होती है ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन ही आई तो के बी आपकी ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन अब देखो यहाँ पे जब आप यहाँ पे पुट करोगे ना सारे फॉर्मूला में, आपको देखो थिकनेस यहाँ पे टी भी आता है एक थिकनेस अब यहाँ पे 9.9 मैंने ब्लू से इसीलिए करी है क्योंकि जब हम सेकेंडरी Beam के साथ कर रहे हैं तो आपको पता है कि हमारी थिकनेस ऑफ़ यहाँ पे हमारी वेब आएगी अब। थिकनेस ऑफ़ वेब हमारी 9.9 मीटर आएगी, ठीक है? अब ये सॉरी 9.9 mm आएगी, ठीक है? क्योंकि हम वेब के साथ क्लीट एंगल को अटैच कर रहे हैं कनेक्शन हमारा किसके साथ हो रहा है? वेब ऑफ़ हमारा secondary beam plus cleat angle ठीक है? तो उसके लिए हमारी थिकनेस ऑफ़ वेब आएगी 9.9 mm इसकी आएगी, आप कोई भी ये ना टी मिनिमम मत ले लेना। तो मैंने आपको टी मिनिमम नाइन करवा दी तो वो मत लेना, ये वाली लेना आप, ठीक है? तो ये मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में अच्छे से डिस्कस करवा दिया था कि जॉन से कि आप जिसके साथ लगा रहे हो क्लीट एंगल उस सेक्शन का आपको थिकनेस लेनी होती है तो 9.9 आपकी यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ से अगर आप ये सारी चीज़ें आई तो आपने मल्टीप्लाई वगैरह सारा कुछ करा तो यहाँ पे वीडीपी भी आपका 98 किलोन्यूटन आ गया। अब कुछ नहीं है मिनिमम आपको दिखाना स्ट्रेंथ ऑफ़ बोल्ट तो दोनों में से मिनिमम कौन सी है? तो हमारा 98 था और इससे पहले हमारा कितना आया था शेयर कैपेसिटी हमारी? शेयर कैपेसिटी देखो हमारी आई थी 94 तो 94 छोटा होता है 98 से तो यहाँ पे स्ट्रेंथ ऑफ़ बोल्ट आपकी आर 94 किलोमीटर और नंबर ऑफ़ बोल्ट भी आपको पता है हमारी maximum reaction divided by R हो जाएगा तो three hundred by ninety four three hundred अभी मैंने आपको दिखाया था एफ़ यू तो थ्री पॉइंट टू तो देयरफॉर फोर नोज तो हमने इसको अप्रॉक्स कर दिया चार। अब मतलब कि हमारे सेकेंडरी Beam के साथ चार बोल्ट लगेंगे। अगर मैं आपको यहाँ पे फिर से ये इमेज दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं कि हमारे क्लीट एंगल सेकेंडरी Beam के साथ यहाँ पे चार लगेंगे, तीन है, एक और आ जाएगा तो हमारे चार इस तरफ़ लगेंगे। अब ये तो हमारे सेकेंडरी Beam के साथ हो गया। अब हम आते हैं जो मेन आपकी चीज़ है Column के साथ। तो देखो अब आता है हमारा step two design of connection of cleat angle with column अब मैंने यहाँ पे Column लिख दिया। अब आपको पता है जब भी आप प्राइमरी के साथ करते हो तो shear capacity of bolt in single shear आ जाता है। कैसे? अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं कि जब आप इसके साथ करोगे तो एक क्लीट एंगल का एक थिकनेस इस तरफ़ हो जाएगी, ठीक है, और एक इस तरफ़ हो जाएगी। बस आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ही तो शेयर प्लेन आया।
हम देख सकते हैं ना यहाँ पे एक ही शेयर प्लेन आया, तो यहाँ पे जो एक ही शेयर प्लेन है तो उसी की वजह से हमारे यहाँ पे सिंगल शेयर हुआ। तो जो हमारा डबल आया था उसका डिवाइड बाय टू कर दो, ये मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था, टाइम भी बचेगा थोड़ा। आप सीधा भी लिख सकते हो, आपके यहाँ पे फॉर्मुला वगैरह कुछ नहीं करने की जरूरत। Shear capacity bolt in single shear करके सीधा वीडीएसबी आपको 47 किलोन्यूटन आ जाएगा। उसके बाद देखो बेयरिंग कैपेसिटी ऑफ बोल्ट, ये भी मैंने आपको बता दिया कैसे निकलता है, ठीक है। अब देखो ये वाला सारा फॉर्मूला ये आपको पता है। अब इसमें भी वही चीज है, देखो अब थिकनेस ऑफ यहाँ पे आप क्या आएगी, थिकनेस ऑफ आपकी फ्लैंज आएगी, ठीक है। अब जो मैंने अब आपको दिखाई थी तो आप देख सकते हैं इसमें कि थिकनेस ऑफ आपकी फ्लैंज आएगी, Column के साथ आपका क्लीट एंगल किसके साथ बन रहा है, किसके साथ कनेक्शन आपका बन रहा है, फ्लैंज के साथ बन रहा है। तो आप फ्लैंज की थिकनेस लोगे ना, अब वेब की तो नहीं लोगे, तो थिकनेस ऑफ फ्लैंज आपकी आएगी नाइन एम एम। तो यहाँ पे मैंने वही आपके यहाँ पे नाइन एम डाल दिया, तो यहाँ पे आपका बेयरिंग कैपेसिटी ऑफ बोल्ट क्या आ जाएगी, वीडीपीबी आपका एटी नाइन किलो न्यूटन। तो एटी नाइन किलो न्यूटन जब आपकी ये आ गई तो इनमें से मिनिमम कैसी है 47, तो स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आपकी 47 किलो न्यूटन आ गई, दोनों में से मिनिमम आपकी वही आती है। और देखो नंबर ऑफ बोल्ट्स आपकी क्या है पता है आपको, एफ यू बाई are, तो three hundred by forty seven, six point three eight. अब मैं देखो अप्रॉक्स में आप कह सकते हो कि सर आप सेवन, मैंने अप्रॉक्स में देखो क्या करा एट करा है, आप कह सकते हो सर सेवन करो, लेकिन मुझे पता है कि जब मैं number of bolts on each side निकालने होते हैं तो आपको पता है कि जब भी आप प्राइमरी सॉरी प्राइमरी हाँ प्राइमरी के साथ जब भी आप निकालते हो तो आपको पता है कि जितने बोल्ट्स आते हैं एक तरफ आते हैं और एक एक तरफ आते हैं, तो उसको आपको डिवाइड करना पड़ता है। तो अगर आप इसमें अगर आप इसमें सेवन लेते हो सेवन डिवाइड बाई टू करते तो कितना आता है, four point sorry three point five आता आपका, तो थ्री पॉइंट फाइव आता तो उसको आप कैसे डिवाइड करते हैं, आप आधा बोल्ट इधर आधा बोल्ट ऐसे तो कर नहीं सकते, तो आप यहाँ पे फोर प्रोवाइड कर देते हैं, तो फोर इधर करते फोर इधर करते, फिर भी तो आठ ही आते हैं ना टोटल। तो मैंने यहाँ पे एट नॉस कर दिया पहले ही, क्योंकि मुझे पता है कि आगे हमें डिवाइड करना है। तो यहाँ पे number of bolts on each side के एन बाई टू, तो एट बाई टू फोर नोज, तो दोनों साइड आपके चार चार आ गए, ठीक है। अब देखो दोनों साथ कनेक्शन हो गया। अब आपको सब सिर्फ क्या चीज नहीं पता आपको कि हमारा क्लीट एंगल क्या है, डिजाइन कैसे करना है, उसकी उसकी थिकनेस क्या है, उसकी लेंथ क्या है, उसकी लेग क्या है, अब सिर्फ वो रह गया, तो अब हम वो देखेंगे। तो देखो अब आता है step three design of cleat angle. तो देखो डिजाइन करने से पहले मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ। अब देख सकते हैं फाइनल इमेज कुछ हमारी इस तरह बनेगी। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, आपने चार नोज इतने निकाले, चार नोज निकाले, तो कुछ इस तरह आपने चार लगा दिए, चार आपने बोल्ट इस तरफ लगा दिए, ठीक है। अब ये आपको पता है आपने एज डिस्टेंस फोर्टी ली थी, ठीक है, आपको पिच सिक्सटी थी, मैं सारा आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया, ठीक है। लेकिन अब आपको यहाँ पे क्लीट एंगल डिजाइन करना, क्लीट एंगल ये सारी फाइव ट्वेंटी, फाइव फिफ्टी सारी चीजें क्या है वो हम अब देखेंगे। तो देखो डिजाइन ऑफ क्लीट एंगल, आपको मैंने थिकनेस का फॉर्मूला सीधा सीधा दिया हुआ है डिजाइन प्रोसीजर में। मैंने आपको देखो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है शीट कि T equal to F U B into N S into S B divide by root three into two point five into K B into D into F U. K B हमने निकाला था जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, तो वो तो वही रहेगा, ठीक है। अब एन एस यहाँ पे मैंने कहा था कि सिंगल शेयर है, तो यहाँ पे एन एस हमारा वन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे हमारा वन हो जाएगा। तो यहाँ से हमने वही वाला फॉर्मूला यहाँ पे मैंने लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे देखो वन कर दिया मैंने into pi by four into आपको पता है डी स्क्वायर, तो यहाँ पे एटीन का स्क्वायर, बाकी जीरो पॉइंट सिक्स सेवन वही चीज आ जाएगी। तो यहाँ पे थिकनेस फोर पॉइंट सेवन फाइव और फोर पॉइंट सेवन फाइव है तो मुझे पता है मिनिमम तो आपकी सिक्स एम होनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे थिकनेस ऑफ आपकी क्या आ जाएगी क्लीट एंगल की सिक्स एमएम। तो मैंने यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली सिक्स कर दिया, अगर सिक्स से ज्यादा यहाँ पे अगर सिक्स से ज्यादा आती तो मैं एट कर देता, ठीक है, या फिर सेवन, सेवन भी नहीं करता मैं एट करता, थोड़ा आपका ईयर में चलना होता है, क्योंकि आपको एस पी सिक्स अगर आप देखोगे स्टील लेवल में वहाँ पे सिक्स एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन ऐसे कुछ दी होती है, तो वहां से आपको देखना होता है, ये सारी चीजें आपको वहां पे देखनी पड़ेंगी आगे कुछ चीजें, तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिक्स एम आपने ऐसे ले ली। और आपको पता है मैक्सिमम लेंथ का मैंने आपको फॉर्मूला दिया था कि मैक्सिमम आपकी लेंथ क्लीट एंगल की क्या हो सकती है, depth H minus two into flange thickness. तो यहाँ पे देखो डेप्थ एच आपको पता है कि Beam की आपको देखो कितनी दी हुई थी, फाइव फिफ्टी दी हुई थी, और आपकी फ्लैंज की यहाँ पे थिकनेस, फ्लैंज की थिकनेस आपको फिफ्टीन दी हुई थी, तो दोनों तरफ अगर आपने फिफ्टीन फिफ्टीन माइनस करो तो थर्टी, तो फाइव फिफ्टीन से अगर आप थर्टी करो तो फाइव ट्वेंटी, तो फाइव ट्वेंटी एम एम तक आप इसको कर सकते थे, इसकी लेंथ कर सकते थे आपकी क्लीट एंगल की, ठीक है। लेकिन अब हमारी कितनी आती है वो हम देखते हैं। देखो depth of angle along secondary beam, तो depth of angle along secondary beam, हमारी सेकेंडरी Beam हमारी कितनी आती है, तो हम देखो पिच मैंने फोर्टी एम प्रोवाइड कर दी, सॉरी पिच हमारी सिक्सटी एम है और हमारी एज डिस्टेंस ई फोर्टी एम प्रोवाइड करी, जो कि आपके कनेक्शन विद I S L B five fifty है। और इसमें आप देखोगे चार रोज लगाए थे मैंने, कुछ इस तरह लगाया मैंने, नहीं एक दो तीन चार ऐसे नहीं करे, मैंने सीधा सीधा लाइन में लगा दिया, जिसका मैंने इस तरफ से एज डिस्टेंस देखो आपको कितना दिया, फिफ्टी और फिफ्टी मैंने इक्वल कर दिया। तो लेंथ ऑफ देखो क्या आएगी, लेंथ ऑफ क्लीट एंगल क्या देखो forty plus sixty plus sixty plus sixty plus forty, ठीक है, यही तो सारी चीजें लगी है, हमारे चार बोल्ट्स लगे, इनकी पिच हमारी सिक्सटी सिक्सटी हो गई, एज डिस्टेंस हमारे फोर्टी फोर्टी हो गए, तो सारा कुछ टोटल करता है टू सिक्सटी एम, और ये हमारी लेस देन हमारी फाइव ट्वेंटी के लिए आनी चाहिए, ठीक है, जो आपकी मैक्सिमम लेंथ होती है इससे कम होनी चाहिए, तो कम है, ओके ठीक है। अब आता है depth of angle along column, तो अब अलोंग Column भी देख लेते हैं कैसे आएगा। अलोंग Column हमारी डेप्थ कितनी आएगी, वही चार बोल्ट्स लगे हुए हैं, तो ई हमारी मैंने सेम रखी फोर्टी एम, पिच आपकी sixty M, connection with I S W B two fifty, ये सारी चीजें हमारी हो रखी है। तो यहाँ से वही सारी चीज सेम चीज आ जाएगी, चार इधर ही डाले थे, चार इधर ही डाले थे और एक ही लाइन में डाल दिए, तो एक ही लाइन में डालते वही forty plus sixty plus sixty plus sixty plus forty, तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा वही two sixty M less than five twenty M, okay. तो मतलब कि आपको जो क्लीट एंगल की लेंथ होगी ना वो आपकी कितनी होनी चाहिए, टू सिक्सटी एम तो आपकी होनी होनी चाहिए। तो टू सिक्सटी एम हमारे यहाँ पे भी होगी, यहाँ पे भी हो गया। अगर यहाँ पे थोड़ा समझो यहाँ पे थ्री बोल्ट्स होते तो मैं टू सिक्सटी लेता, क्योंकि आपको ये तो लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टू सिक्सटी लेता, यहाँ पे एज डिस्टेंस हम बाद में प्रैक्टिकल हम कर लेते हैं, पिच हमारी सेम ही रहती है सिक्सटी सिक्सटी। ये मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में करवा चुका हूँ ये चीज, उसमें ये चीज आती है हमारे कि उसमें आपकी ये वाली लेंथ बड़ी होती है, छोटी होती है, तो आप ये वाली देते हो और ये वाली आपको सिर्फ पिच डिस्टेंस लिख कर छोड़ देते हो। तो ये चीज आपकी ऐसे होगी। यहाँ पे मैंने देखो यहाँ पे एंड डिस्टेंस आपको दे दिया फिफ्टी और फिफ्टी, ताकि मुझे पता चल जाए लेग। तो यहाँ पे मुझे लेग पता चल गई कि यहाँ पे सौ एम की होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी मर्जी है कि आप यूनिफॉर्म करना चाहते हो या फिर नॉन यूनिफॉर्म। मैंने नॉन यूनिफॉर्म करी है, अलग अलग करी है, तो देयरफॉर प्रोवाइड I S A one zero zero seven five मतलब hundred seventy five six M M with hundred M M leg. तो हंड्रेड एम एम लेग एक तरफ होगी और जो Column पर इस तरफ जाएगी वो आपकी कितनी हो जाएगी seventy five M M and two sixty M long cleat angle and two sixty M long cleat angle. और अगर आपको सारी चीजें देखनी है I S A one zero zero seven five, अगर आपको इसकी सारी चीजें देखनी है और आगे आपको डिजाइन देखना है कि यार क्या क्या चीजें आती है, इसकी स्पेसिफिकेशंस क्या है, तो आप एस पी सिक्स में आप आराम से देख सकते हो। उसमें आपको आई एस ए दिख जाएगा one zero zero seven five, उसमें आपको दिख जाएगा कि हंड्रेड एम एम एक लेग होती है, सेवेंटी फाइव एक लेग होती है। तो ये सिक्स एम एम हमने यहाँ पे प्रोवाइड करा and two sixty M long cleat angle यहाँ पे प्रोवाइड करा। इमेज कुछ इस तरह बनी। पिछली लेक्चर में मेरी थोड़ी सी गलत इमेज बन गई थी, मैंने उल्टा ले लिया था, तो वो मैंने आपको लास्ट में बता दिया। तो इसमें मैंने अच्छे से देखा कि यार गलती ना हो बिल्कुल भी, इसमें मैंने इसलिए बहुत अच्छे से बनाई है, आपको नीट एंड क्लीन डायग्राम है, ये चीजें लिखनी जरूरी है। I S L B five fifty इसका है, I S W two fifty इसका है, ठीक है। बस यही था आपका पूरा आज का beam connected to a column in framed connection. ठीक है, जब Bolted Beam कनेक्शन होता है जिसमें हम Column करते हैं तो जिसको हम लेते हैं प्राइमरी, Column पर लोड लगे ना लगे हम उसको प्राइमरी लेंगे ही लेंगे। तो बस यही था आज का हमारा पूरा lecture design of framed connection या फिर Bolted Beam Framed Connection, जिसका हमने पार्ट टू, पार्ट वन पहले गए पार्ट टू, तो दो पार्ट्स में आपके Framed Connections पूरे हो गए। और पहला वाला पार्ट भी कोई thirty two forty five minutes का था और ये वाला भी इतने का ही होएगा। तो आपका तकरीबन एक घंटे में आप पूरा Framed Connections खत्म कर सकते हो और इसका क्वेश्चन आता ही आता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.